जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि रिक्तियों की कुल संख्या 300 है। S C S T O B C आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग ई डब्ल्यू एस और बेंचमार्क विकलांग रिक्तियों के आरक्षण निम्नानुसार है। आरक्षण रोस्टर इस प्रकार से आरक्षण रोस्टर का पालन किया गया है। इसमें कुल 300 पदों के लिए वैकेंसी जारी किया गया। नमस्कार दोस्तों, आज के इस नए वीडियो में एक बार फिर से आपका स्वागत है। जैसा कि आपको मालूम है कि मैं अपने चैनल के माध्यम से जॉब और एजुकेशन संबंधित नई नई जानकारी आप तक पहुंचाता रहता हूं। इसी कड़ी में आज मैं आप लोगों के लिए फिर से सरकारी नौकरी के पदों पर वैकेंसी संबंधी जानकारी देने वाला हूँ। इस वीडियो में मैं कुल तीन सौ तीन सौ पदों की भर्ती संबंधी जानकारी देने वाला हूं, जिसमें आवेदन प्रक्रिया, उम्र, चयन प्रक्रिया, परीक्षा प्रक्रिया, परीक्षा तिथि, सभी प्रकार की जानकारी इस वीडियो के अंतर्गत देने वाला हूं। संपूर्ण जानकारी के लिए आप वीडियो में अंत तक बने रहे और यदि आप इसी प्रकार के नए नए अपडेट पाना चाहते हैं तो चैनल को subscribe करना ना भूलें। जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि रिक्तियों की कुल संख्या 300 है। S C S T O B C आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग ई डब्ल्यू एस और बेंचमार्क विकलांग रिक्तियों के आरक्षण निम्नानुसार है। आरक्षण रोस्टर इस प्रकार से आरक्षण रोस्टर का पालन किया गया है। इसमें कुल 300 पदों के लिए वैकेंसी जारी किया गया है। आरक्षणवार जैसा कि आप देख पा रहे हैं, चाहे तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और पूरे पदों को देख सकते हैं। इसमें जो है दिव्यांगता के प्रकार दिया गया है, किस प्रकार से दिव्यांगता जो है इसके लिए पात्र होंगे, सभी जानकारी दिया गया है। अब हम बात कर लेते हैं परीक्षा की समय सारणी। तो परीक्षा की समय सारणी इस प्रकार से रखा गया है। जो आवेदन की प्रक्रिया है, आवेदन की ऑनलाइन प्रक्रिया पंद्रह एक दो हज़ार तेईस से प्रारंभ होकर के ऑनलाइन पंजीकरण की अंतिम तिथि इकतीस एक दो हज़ार तेईस रखा गया है। ऑनलाइन परीक्षा के लिए कॉल लेटर डाउनलोड करना, मतलब परीक्षा एडमिट कार्ड डाउनलोड करना जो है, परीक्षा सात से दस दिन पहले आपको एडमिट कार्ड डाउनलोड कर लेंगे। इसके लिए आपको लिंक प्रोवाइड करा दिया जाएगा। ऑनलाइन परीक्षा की तिथियां, प्रारंभिक परीक्षा सत्रह दो दो हज़ार तेईस से बीस दो दो हज़ार तेईस तक रखी गई है। ऑनलाइन परीक्षा की तिथियां, मुख्य परीक्षा अनुमानित जो है अट्ठारह तीन दो हज़ार तेईस रखा गया है। मतलब पहले प्री टेस्ट होगा, उसके बाद मुख्य परीक्षा होगा। उम्मीदवारों की सलाह दी जाती है कि विभिन्न जानकारी के लिए आप जो है W W W L I C dot India dot in पर नियमित रूप से अवलोकन करते रहें। दोस्तों आपको बता दूं कि ये जो वैकेंसी आया हुआ है वो किसके लिए है, तो एल आई सी के लिए, भारतीय जीवन बीमा निगम के अंतर्गत सहायक प्रशासनिक अधिकारी जनरल जनरल जर्नलिस्ट की भर्ती के लिए यह वैकेंसी जारी की गई है। जर्नलिस्ट के पदों पर भर्ती के लिए यह वैकेंसी जारी की गई है। अब हम आगे बात कर लेते हैं इसके लिए जो आपको बता दिए, अब जो पात्रता की शर्तें क्या रखा गया है, तो न्यूनतम एक एक दो हज़ार तेईस की स्थिति में इक्कीस वर्ष, अधिकतम तीस वर्ष नहीं होने चाहिए। और जो एस टी एस सी को पाँच वर्ष छूट दिया जाता है, ओ बी सी को तीन वर्ष, पी डब्ल्यू डी को दस वर्ष, पी डब्ल्यू डी जो अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति को पंद्रह वर्ष, पीडब्ल्यूडी अन्य पिछड़े वर्ग को तेरह वर्ष, ईसीओ सामान्य को पाँच वर्ष, इस प्रकार से विभिन्न कैटेगरी को ये छूट दिया जाता है, वे लागू रहेंगे। और शैक्षणिक योग्यता की बात की जाए तो शैक्षणिक योग्यता जर्नलिस्ट के लिए किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय या संस्थान से स्नातक की डिग्री होना चाहिए, इस प्रकार से रखा गया है। और इसके लिए जो पारिश्रमिक और लाभ जो है, सैलरी की बात की जाए तो तिरपन हज़ार छः सौ रुपये प्रति माह आपको सैलरी मूल वेतन दिए जाएंगे। सेवा शर्तें, परीक्षा अवधि, गारंटी बांड, आवेदन शुल्क। अब हम बात कर लेते हैं आवेदन शुल्क। तो आवेदन शुल्क इसके लिए रखा गया है सात सौ रुपये आवेदन शुल्क रखा गया है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं सभी उम्मीदवारों के लिए सात सौ रुपये के लिए की आवेदन शुल्क है। चयन की प्रक्रिया, तो चयन की प्रक्रिया इस प्रकार से प्रारंभिक परीक्षा पहले होगी। प्रारंभिक परीक्षा जो है सौ अंक का होगा, जैसा कि मतलब सौ प्रश्न होगा, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। परीक्षा का नाम, तार्किक क्षमता, संख्यात्मक अभियोग्यता, व्याकरण शब्दावली और बौद्धिक कौशल पर विशेष महत्व के साथ अंग्रेजी भाषा, तो इस प्रकार से रखा गया है। तो जिसमें आपको जो है न्यूनतम योग्यता अंक, तो न्यूनतम योग्यता अंक आपको प्राप्त करना है। तार्किक क्षमता में सोलह अंक, संख्यात्मक अभियोग्यता में सोलह अंक और व्याकरण नौ अंक, इस प्रकार से रखा गया है। अधिकतम अंक जो है ये <clears throat> सत्तर अंक का होगा। इस कैटेगरी के कैंडिडेट को ये न्यूनतम अंक प्राप्त करने होंगे प्रत्येक पार्ट में। तो अंग्रेजी भाषा की परीक्षा केवल योग्यता प्रकृति की होगी और अंग्रेजी भाषा के अंकों को रैंकिंग के लिए नहीं जोड़ा जाएगा। मतलब इसमें रैंकिंग के लिए नहीं जोड़ा जाएगा, केवल ये जो तार्किक क्षमता, संख्यात्मक अभियोग्यता, इन्हीं पैंतीस नंबर के आधार पर मेरिट लिस्ट तैयार किया जाएगा, लेकिन आपको मिनिमम नौ नंबर पाने होंगे। एक घंटा का पेपर होगा। मुख्य परीक्षा, तो मुख्य परीक्षा में तीन सौ अंकों की वस्तुनिष्ठ परीक्षा और पच्चीस अंकों की वर्णनात्मक परीक्षा शामिल होगी। ये भी परीक्षा जो होंगे प्रारंभिक परीक्षा, ये भी वस्तुनिष्ठ प्रकार के होंगे और अलग-अलग समय के साथ रहेंगे, प्रत्येक खंड के लिए अलग-अलग समय के साथ होंगे। मतलब ऐसा है कि ये पहला पेपर होगा जो बीस मिनट का होगा, ठीक है, उसके बाद जो है दूसरा पेपर भी बीस मिनट, तीसरा पेपर भी बीस मिनट, हर एक के लिए टाइम रहेगा, टाइम के अनुसार आपको सॉल्व करना है। उसके बाद जो मुख्य परीक्षा है, तो मुख्य परीक्षा में तीन सौ अंकों की वस्तुनिष्ठ परीक्षा और पच्चीस अंकों की वर्णनात्मक परीक्षा शामिल होगी, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। तार्किक क्षमता तीस प्रश्न होगा, अधिकतम नब्बे अंक। सामान्य ज्ञान करंट अफेयर तीस प्रश्न, डेटा विश्लेषण के तीस प्रश्न रहेंगे, जिसे इसमें पूरा दिखाया गया है। और बीमा और वित्तीय बाजार जानकारी तीस प्रश्न, तीस प्रश्न, इस प्रकार से कुल एक सौ बीस होंगे और ये तीन सौ अंक के होंगे। मतलब एक प्रश्न जैसे इसमें अलग अलग दिया गया है, इसमें जो तार्किक क्षमता का तीन अंक का होगा एक प्रश्न, ये भी ये दो अंक का रहेगा, ये भी तीन अंक का रहेगा एक प्रश्न। समय दिया गया है आपको, इतने समय में सॉल्व करने हैं, सबके लिए अलग अलग समय रहेगा। तो जो है समय अनुसार आपके पार्ट को हल करने होंगे, जो जो पार्ट में आपके क्वेश्चन आएंगे। ऑनलाइन परीक्षा के दिशा निर्देश, प्रारंभिक मुख्य दिशा निर्देश इस प्रकार से ये पूरी जानकारी दिया गया है। और स्क्राइब का इस्तेमाल करे वाले बेंच मार्क दिव्यांगजनों के लिए दिशा निर्देश है, इसमें विभिन्न प्रकार की पूरी जानकारी दिया गया है। इसका लिंक आपको मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा और आप जो है पूरी इसको एक बार स्वयं अवलोकन कर लेंगे। जो मेन जानकारी था उसको मैं आपको बता दिया। यदि आपको इसमें और भी किसी प्रकार की कोई डाउट होगा तो आप कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं। आवेदन आपको पंद्रह एक दो हज़ार तेईस से इकतीस एक दो हज़ार तेईस तक करना है। पंजीकरण करने से पहले ध्यान देने योग्य बातें इस प्रकार से दिया गया है। पूरी डिटेल आपको ऑनलाइन आवेदन कैसे भरना है इसमें पूरा ब्यौरा दिया गया है। आपको किसी भी प्रकार की कुछ डाउट होता है, फॉर्म भरने में कुछ दिक्कत होता है, तो आप कमेंट करके कमेंट बॉक्स में आप जो है अपना कमेंट ज़रूर करें। तो यदि आप इसी प्रकार के नए नए अपडेट पाना चाहते हैं तो चैनल को subscribe करके बेल आइकन को प्रेस कर ले आ, ले इसी प्रकार की नई नई जानकारी आपको मिलते रहेगी। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। Thank You For Watching. जय हिंद, जय भारत, जय छत्तीसगढ़।